लड़कों के होट पर तिल होना कैसा होता है? दोस्तों इस वीडियो में हम पूरी जानकारी प्राप्त करेंगे जियती सास्तर के अनुसार हमारे सरीर पर जितने भी तिल होते हैं वो हमारे लिए कुछ ना कुछ जरूर अवस्या बताते हैं साथ ही साथ हमारी खूप सुर्थी को तो बढ़ाती ही है तो दोस्तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि लड़कों के होट पर तिल होते हैं तो लड़कों के लिए कैसा होता है उपरी होट पर तिल हो तो कैसा होता है और निच्चे वाले होट पर हो तो कैसा होता है वीड यो बनाया गया है जोती सस्त्र के अनुसार जिन लड़कों के उपरी होट पर तिल होता है वे लड़के थोड़ी सुजी सभाव के होते हैं अपने में ही होने वाले होते हैं वे दूसरों के साथ कैसा विवार रखते हैं वो उनके दिल पर डिपेंड करता है जैसे कि अगर पास वे बहुत अच्छा विवार रखेंगे। अगर उनके पास नहीं है दिल पास नहीं है उनके साथ अच्छा विवार नहीं मानते हैं वे लेकिन सभी लोग भी उने पसंद नहीं करते हैं। जिन लड़कों के उपरी होट के लेप साइड में तिल हो तो वे बहुत अच्छा नहीं होता है ऐसा कहा जाता है जोती सास्तर के अनुसार कि ऐसे लड़कों को जीवन में अपने जीवन साथी से बहुत कम सर्योग प्राप्त होता है लेकिन ऐसे लड़के सभाव के भहुत अच्छे होते हैं क्योंकि कोई भी उनसे बहुत अच्छी त्रह से आसानी से प्रभावित हो जाता है उनके लिए बहुत ही अच्छा होता है ये लेकिन उनके जो होट पर तिल होते हैं लेप्ट साइड में वो ज़्यादा अच्छा नहीं होता है जोति सस्त्र के अनुसार लड़कों के नीचे वाले होट के दाएं तरब तिल होते हैं तो वे लड़के अपने कारिय चेतर में बहुत ही परफेक्ट माने जाते हैं कारेट सहत्र में प्रफेक्ट होने की वज़े से वे लड़के लोगों के बीच बहुत जल्दिपर्शित भी हो जाते हैं अपना नाम कावाने वाले होते हैं ऐसे लड़के को खाने का काफी शोक होता है सभाव में ऐसे लड़के बहुत ही रोमांटिक होते हैं जोतिस अस्तर के अनुसार जिन लड़कों के नीचे होट पर बाइद और तिल होते हैं ऐसे लड़के खाने के काफी सोकिन होते हैं और इनको छोटी छोटी कई प्रकार की बिमारियां हो जाती है जैसे सरदी हो गई जुखाम हो गई इस तरीके से ये बहुत जल्दी बिमार पड़ जाते हैं लेकिन इन लड़कों को नए कपड़े पहनने का काफी सोकिन होता है और साथ ही साथ ये अपने चीजों को संभाल कर रखते हैं और अपने जीवन साथी के साथ बहुत अच्छा विवहार रखते हैं चैनल को लाइक सबस्क्राइब और कमेंट कीजिए मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार